एवरीवन, सो आज हम एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, that is rtp may 2021 से financial Guarantee का एक क्वेश्चन है जो कि financial instruments के अंदर एक financial Guarantee का अच्छा सा क्वेश्चन है, तो मे बी एग्जाम में ये आ सकता है, तो हम इसे फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं। एंड हमारा टाइम सेव हो इसके लिए मैंने ऑलरेडी क्या किया, मैंने सॉल्यूशन जितना हद तक हो सके पहले ही मैंने, अ, जो मुझे आपको समझाना है मैंने लिख लिया कुछ हद तक, एंड कुछ मैं आपके साथ अभी डिस्कस करूंगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेगा ये क्वेश्चन, हम फटाफट से इसे डिस्कस करेंगे एंड समझेंगे क्वेश्चन को। स्टार्ट करते हैं। On 1st April 2001, Sun Limited guarantees a rupees 10 lakh loan of subsidiary Moon Limited, which bank STD has provided to Moon Limited for 3 years at the rate 8%. आगे, interest payments are made at the end of each year and the principal is repaid at the end of the loan term. यानी इंटरेस्ट पेमेंट्स हर साल दिया जाएगा, प्रिंसिपल एक साथ इकट्ठा एंड में 3 इयर्स के बाद दिया जाएगा। If some, if Sun Limited has not issued a guarantee, bank S T D K, S T D K would have charged Moon Limited an interest rate of 11%. Sun Limited does not charge Moon Limited for providing the guarantee. तो क्या हो रहा है यहाँ पर समझिए, मैं Sun Limited हूँ एंड आप हो Moon Limited और आप मेरे सब्सिडरी हो। आप हो Moon Limited, मैं Sun Limited हूँ, आप मेरे सब्सिडरी हो। अगर मैं गारंटी नहीं दूँ ना तो आपका जितना क्रेडिबिलिटी है उसके अकॉर्डिंगली आपसे बैंक जो है वो 11% का इंटरेस्ट चार्ज करेगा। लेकिन मेरे गारंटी देने की वजह से बैंक ज़्यादा सिक्योर फील कर रहे हैं, है ना। ऑब्वियसली बात है, जहां पर बैंक ज़्यादा सिक्योर फील करेगा वहां पर वो कम इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा, क्योंकि उसे वहां पर कम रिस्क नजर आएगा। पर बैंक जहां पर वो रिस्क ज़्यादा उसे फील होगा कि ज़्यादा रिस्क है, तो वहां पर वो ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा। तो इसलिए बैंक आपसे, आप मेरे सब्सिडरी, बैंक आपसे 11% का इंटरेस्ट मांग रहा है टेन पर टेन लाख रुपीस के बोरोइंग में। और वही अगर मैं गारंटी दे देता हूँ तो बैंक टेंशन फ्री हो गया कि चलो ठीक है, यहाँ पर सन लिमिटेड ने गारंटी दी है कि अगर मून लिमिटेड पैसा नहीं दे पाए तो सन लिमिटेड देगा। तो यहाँ पर बैंक थोड़ा सा सिक्योर फील कर रहा है, इसलिए बैंक ने कहा कि अगर मैं सन लिमिटेड गारंटी देता हूँ तो बैंक आपको 8% में लोन दे देगा। तो क्या इससे आपका कुछ फायदा हो रहा है? यस, आपका फायदा हो रहा है, 3% का इंटरेस्ट का फायदा हो रहा है। एंड ये फायदा कौन दे रहा है? मैं दे रहा हूँ, मैं गारंटी दे रहा हूँ, इस वजह से आपको फायदा मिल रहा है। तो ये जो मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूँ ना, एक फॉर्म ऑफ बेनिफिट दे रहा हूँ। अगर मान लीजिए मैं किसी को भी अगर ये बेनिफिट दूंगा तो मैं उससे प्रीमियम चार्ज करूंगा। ऑब्वियसली बात है, जब कभी भी हम किसी को बेनिफिट देते हैं तो बदले में हम कुछ चार्ज करते हैं, जनरली प्रीमियम चार्ज करते हैं, क्योंकि मैंने आपको बेनिफिट दिया गारंटी का, तो उस गारंटी का मुझे प्रीमियम मिलना चाहिए, गारंटी का मुझे प्रीमियम मिलना चाहिए। तो वो जैसे हम इंश्योरेंस कराते हैं, इंश्योरेंस कराना भी तो गारंटी की तरह ही हुआ, है ना। और आप देखोगे कि अलग से वारंटी वगैरह हम एक्सटेंड कराते हैं तो उसका प्रीमियम लिया जाता है। तो वैसे ही यहाँ पर होल्डिंग कंपनी मैं हूँ, आप सब्सिडरी हो मेरा, मुझे आपसे प्रीमियम चार्ज करना चाहिए, पर मैं आपसे कोई प्रीमियम चार्ज नहीं कर रहा। तो that means what, देखा जाए तो मैं जो आपको बेनिफिट दे रहा हूँ वो मेरा इन्वेस्टमेंट हुआ इन सब्सिडरी, क्योंकि मैं तो आपसे कुछ चार्ज नहीं कर रहा। और आप पे मैं ये एहसान क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि आप मेरी सब्सिडरी कंपनी हो, तो सब्सिडरी कंपनी में कुछ भी एहसान किया जाएगा माना जाएगा वो सब्सिडरी कंपनी में इन्वेस्टमेंट है। तो मेरा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है सब्सिडरी कंपनी में। तो चलिए ये तो समझ में, अब मुझे ये जानना नहीं चाहिए कि मैंने आपको कितने का फाइनेंशियली मैंने आपको कितने का बेनिफिट दिया, ये तो मुझे पता करना पड़ेगा। तो ये पता करने का सिंपल सो भाई, मैं ये देखूंगा कि अगर अगर 11% आपका इंटरेस्ट रेट चार्ज होता तो ऐसा सिचुएशन में आपका कितना पैसा लगता प्रेजेंट वैल्यू में, और वही 8% में आपका कितना लग रहा है, तो जो डिफरेंस है वो मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर हम अभी का बात करें तो मैं ये समझूँगा, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं गारंटी नहीं देता तो ऐसा सिचुएशन में बैंक आपसे 11% इंटरेस्ट चार्ज करता, और मार्केट का रेट तो आपके लिए 11% ही है, मार्केट का रेट आपके लिए 11% है, तभी तो बैंक आपसे 11% चार्ज कर रहा है, है ना। अगर मैं गारंटी ना दूं तो यानी विदाउट एनी गारंटी रेट क्या है, 11% है। मेरा कोई गारंटी अगर नहीं दिया जाएगा तो आपसे 11% चार्ज किया जाएगा। तो यहाँ पर बैंक आपसे 11% इंटरेस्ट लेगा, यानी 10 लाख रुपीस बैंक अगर आपको पैसा देगा तो every year, first year, second year, third year वो आपसे 10 लाख रुपीस पे 11% यानी 1,10,000 रुपीस वो आपसे इंटरेस्ट चार्ज करेगा और 3 इयर्स के बाद आप उसे 10 लाख रुपीस रिपे कर दोगे। यानी विदाउट एनी गारंटी आपको देना पड़ेगा उसे कितना, आपको देना पड़ेगा बैंक को एवरी ईयर 1,10,000, 1,10,000, 1,10,000 और फाइनली एंड में आप प्रिंसिपल भी चुका दोगे उसे पैसा। तो यहाँ पर हमने किया, हम एक बार भूल जाओ कि कोई पेरेंट है, मैं हूँ, भूल जाओ, आप ये समझो कि आपका ये कैश फ्लो होता अगर मैं गारंटी नहीं देता तो, और आप 11% से पूल करते तो डेफिनेटली इसका फेयर वैल्यू ऑफ लायबिलिटी भी इनिशियली 10 लाख ही आता, कोई ट्रांजैक्शन कॉस्ट यहाँ पर है नहीं, तो मानते कि 10 लाख ही आपका लायबिलिटी का फेयर वैल्यू रहता। तो यानी आपका ऑब्लिगेशन कितने का रहता है, 10 लाख रुपीज का आपका ऑब्लिगेशन रहता है यहाँ पर। लेकिन मैं आपको गारंटी, मैं आपके बिहाफ में बैंक, मैं बैंक को क्या दे रहा हूँ, गारंटी दे रहा हूँ, आपके लिए मैं बैंक को गारंटी दे रहा हूँ। तो बैंक को गारंटी देने की वजह से बैंक आपको 11% चार्ज नहीं कर रहा, बैंक आपसे 8% चार्ज कर रहा है। तो यानी बैंक आपसे अब कितना चार्ज करेगा, 10 लाख रुपीस पे वो 80,000 इंटरेस्ट लेगा आपसे first year, second year, third year, और एंड में आपसे लेगा प्रिंसिपल अमाउंट। यानी जबकि मैं अगर गारंटी दे दूँ तो बैंक आपसे 80,000, 80,000, 80,000 चार्ज करेगा और एंड में 10 लाख रुपए चार्ज करेगा। लेकिन इसे आपको 11% से पूल करना है, क्योंकि आपका विदाउट एनी गारंटी आपके लिए रेट क्या, मार्केट रेट आपके लिए तो 11% ही है। यहाँ पर हम 11% से पूल करेंगे ताकि पता चल सके कि क्या बेनिफिट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखिए मैं अल्टीमेटली क्या कर रहा हूँ पता है, मैं अल्टीमेटली आपका 1,10,000 जो आपका लगता उसके जगह पे मैं आपका 80,000 लगवा रहा हूँ। यानी जहाँ आपका outflow first year, second year, third year में 1,10,000 होता, उसकी जगह पे आपका आउटफ्लो कितना होगा पता है, 80,000, 80,000, 80,000 हो रहा है। यही फर्क है। क्यों? क्योंकि गारंटी देने की वजह से। विदाउट एनी गारंटी आपका 1,10,000 लगता, मैं गारंटी दे रहा हूँ उसकी वजह से आपका 80,000 लग रहा है, तो क्या आपका फायदा नहीं हो रहा है? तो देखा जाए तो यहाँ पर ऐसे भी हम निकाल सकते हैं, पर इसको मैंने ऑल्टरनेटिवली भी लिखा हुआ है। यहाँ पर हम यहाँ आ जाते कि कहने का मतलब ये कि 1,10,000, 1,10,000, 1,10,000 लगता विदाउट एनी गारंटी, आपका इतना पैसा लगता। चलिए प्रिंसिपल तो सेम ही है तो ये मैटर नहीं करेगा, गारंटी दो या गारंटी मत दो, प्रिंसिपल तो सेम ही आपको 10 लाख चुकाना पड़ेगा एंड में। लेकिन वही अगर मैं गारंटी नहीं देता हूं तो आपको 1,10,000, 1,10,000, 1,10,000 चुकाना पड़ता।
पर मेरी गारंटी देने की वजह से आपको eighty thousand, eighty thousand, eighty thousand interest चुकाना पड़ रहा है, यानी एवरी ईयर मेरी वजह से आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज का आपका कैश आउटफ्लो कम हो रहा है, यानी आपका बेनिफिट मैं आपको दे रहा हूं, मैं मेरा गारंटी देने की वजह से आपका थर्टी थाउजेंड रुपीज का every year for a period of three years आपका बेनिफिट हो रहा है, एंड आपका रेट क्या इलेवन परसेंट ही है। तो मैं क्या कहूंगा, मैं कहूंगा thirty thousand, thirty thousand, thirty thousand मैं आपको सेविंग करा के दे रहा हूं, और इसे मैं इलेवन परसेंट आपका जो रियल रेट है विदाउट एनी गारंटी, मैं इसे अगर इलेवन परसेंट से पुल करूं तो मुझे पता चलेगा सेवन डबल थ्री वन टू का मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूं। देखिए हम इसे एट परसेंट से पुल नहीं कर सकते, हम इसे इलेवन परसेंट से इसलिए पुल करेंगे क्योंकि रियल में तो इलेवन परसेंट ही आपका लगता, गारंटी देने की वजह से आपका थर्टी थाउजेंड का फायदा हो रहा है। तो ये जो फायदा हो रहा है, ये फायदा को आप इलेवन परसेंट से पुल करेंगे, क्योंकि आपका रेट, अगर मैं भी आपसे बात करूं तो मैं कहूंगा आपके लिए तो रेट इलेवन परसेंट ही है, है ना, आपको तो बोरिंग इलेवन परसेंट में मिलता विदाउट एनी गारंटी, तो इसलिए इलेवन परसेंट से पुल करके हम देखेंगे, देखा जाए तो सेवन डबल थ्री वन टू का मैं प्रेजेंट वैल्यू में आपको बेनिफिट दे रहा हूं। यानी कुल मिला के आप इसे काट सकते हो, ये जरूरत नहीं, आप ऐसे भी निकालोगे तो आंसर वही आने वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर ये मैंने दो ऑल्टरनेटिव रखा था, पर एग्जाम के लिए आप इसे काट दीजिए, आप यहां से ही सॉल्यूशन का शुरुआत कीजिएगा। ऑल्टरनेटिवली जो मैंने रखा है, मतलब यहां पर वन लाख टेन थाउजेंड की जगह आपका एट्टी थाउजेंड का आउटफ्लो होगा, यानी आपका थर्टी थाउजेंड का फायदा मैं करा के दे रहा हूं, एंड बिकॉज ऑफ डेट आपको अल्टीमेटली सेवन थ्री थ्री वन टू का फायदा मैं दे रहा हूं इनिशियली। तो ये जो सेवन थ्री थ्री वन टू का मैं आपको फायदा दे रहा हूं ना इनिशियली, ये देखा जाए तो financial Guarantee जो मैं दे रहा हूं आपके लिए, जो मैं बैंक को financial Guarantee दे रहा हूं उसका वैल्यू है, उसका फेयर वैल्यू है। ये क्या है, इनिशियली जीरो ईयर में उसका फेयर वैल्यू है। तो यहां पर क्या ये गारंटी मैं दे रहा हूं उसके बदले में आप मुझे कुछ पैसा दे रहे हो या दोगे? नहीं, कुछ भी नहीं दे रहे हो, नहीं कुछ दोगे। तो इसलिए ये माना जाएगा सेवन डबल थ्री वन टू मेरे लिए इन्वेस्टमेंट माना जाएगा, यानी मैं दिखाऊंगा इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी सेवन डबल थ्री वन टू का। और क्या मैं इसे लाइबिलिटी भी दिखाऊंगा? यस, मैं इसे लाइबिलिटी भी इसलिए दिखाऊंगा कि कल को अगर आप पैसे नहीं चुकाओगे तब तो मुझे चुकाना पड़ेगा। तो इनिशियली जितना का मैंने आपको बेनिफिट दिया उतना ही मेरा financial Guarantee के नाम पे लाइबिलिटी माना जाएगा, क्योंकि मेरा ऑब्लिगेशन अराइज हो रहा है यहाँ पर, कल को आप पैसे नहीं चुका पाओगे तो मुझे चुकाना पड़ेगा, और मुझे लग रहा है कि कल को आप चुका नहीं पाओगे तो मुझे चुकाना पड़ेगा, जिसका आज का फेयर वैल्यू, आज थोड़े ना मेरा ऑब्लिगेशन है टेन लाख रुपए चुकाने का बैंक को, आज मेरे को ऑब्लिगेशन नहीं, आप डिफॉल्ट करोगे तब मेरा ऑब्लिगेशन है। तो यहाँ पर हम फेयर वैल्यू देखते हैं, जैसे आप ind as 103 वगैरह में भी देखे होंगे, हम fair value of the contingent consideration लेते हैं। अगर मान लीजिए कल को कुछ हुआ तो कंसिडरेशन दिया जाएगा, तो उसका हम आज का फेयर वैल्यू देखते हैं ना। तो आज तो ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट श्योरिटी आप ऐसा नहीं दोगे। तो आज के हिसाब से हमने इनिशियली ये डिटरमाइन किया कि जितने का मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूं उतना मतलब मेरा फ्यूचर में लग सकता है, क्या पता है ना, क्या पता मेरा फ्यूचर में तो टेन लाख भी लग सकता है मेरा, पर फेयर वैल्यू मान लेंगे कि हमारा ऑब्लिगेशन इतना ही है सेवन डबल थ्री वन टू जितना का हमने बेनिफिट दिया इनिशियली हम दिखा देंगे। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब ये, ये जो सेवन डबल थ्री वन टू है ना, इसको हम क्या करेंगे बताएं, इसको हम दिखाएंगे इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी।
सेवन डबल थ्री वन टू, और इसी को हम financial Guarantee के नाम पे लाइबिलिटी समझ लेंगे, यानी सेवन डबल थ्री वन टू का हम लाइबिलिटी दिखा देंगे, ये हमारा एंट्री हो जाएगा। एंड टेंशन की बात नहीं, ये एंट्री हमने लिखा हुआ है, कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर नहीं है। देखिए अब यहाँ पर आप देखिए, ये मैंने जर्नल एंट्री पास किया हुआ है। इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी हम दिखाएंगे क्योंकि मुझे आपसे कुछ पैसा नहीं मिल रहा, प्रीमियम मिलता तो कैश दिखाता मैं, कैश टू फाइनेंशियल लायबिलिटी दिखाता। मान लीजिए चलते फिरते किसी को मैं गारंटी देता तो उससे बदले में पैसे लेता, तो मेरा कैश बढ़ता और साथ में मैं ऑब्लिगेशन भी दिखा देता financial guarantee equivalent to cash, क्योंकि जो कैश होगा वही प्रीमियम में माना जाएगा, तो उतना मेरा ऑब्लिगेशन आज का फेयर वैल्यू है। तो यहाँ पर फेयर वैल्यू ऑफ लायबिलिटी मेरा कितना हो गया, सेवन डबल थ्री वन टू हो गया। अब अगर हम बैलेंस शीट की बात करें तो बैलेंस शीट में भी हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी इधर आ जाएगा एसेट साइड में सेवन डबल थ्री वन टू, और लायबिलिटी साइड में आ जाएगा आपका financial guarantee seven double three one two का आ गया आपका लायबिलिटी। तो यहां तक तो मुझे समझ में आया। इनिशियली जो रिकॉग्निशन हुआ, बस देखना है कि कितना बेनिफिट मैं आपको दे रहा हूं, उसका प्रेजेंट वैल्यू आपका ओरिजिनल रेट के हिसाब से प्रेजेंट वैल्यू पुल करेंगे, पता चला सेवन डबल थ्री वन टू का मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूं, that is investment in subsidiary होगा एंड कॉरेस्पॉन्डिंगली हम दिखाएंगे उससे financial Guarantee के नाम पे लायबिलिटी हम दिखाएंगे। चलिए इतना हमने समझा। अब आगे क्या हो रहा है, आगे क्या हो रहा है हमें ये देखना है। चलिए आगे देखते हैं, यहां तक हमने पढ़ लिया। अब आगे नेक्स्ट ईयर यानी फर्स्ट ईयर एंड फर्स्ट अप्रैल 2001 को मैंने ये गारंटी दिया था, इनिशियली मैंने रिकॉग्निशन भी कर दिया। अब आ गया thirty first March 2002, that is first year end आ चुका है। फर्स्ट ईयर एंड में क्या हुआ, there is 1% probability that Moon Limited may default on the loan in the next 12 months, यानी नेक्स्ट 12 मंथ्स में आप 1% प्रोबेबिलिटी है कि आप डिफॉल्ट कर सकते हो। If Moon Limited defaults on the loan, Sun Limited does not expect to recover any amount from Moon Limited. तो ये इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट से रिलेटेड है, जो हम इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स की बात करते हैं ना, उसी से रिलेटेड है कि कल को आप पैसे नहीं दे पाओगे, तो यहाँ पर आप अगर पैसे नहीं दे पाओगे तो मुझे देने पड़ेंगे ना। तो मुझे क्या लग रहा है कि आप अगर पैसे नहीं दे पाओगे तो मुझे देना पड़ेगा, और मुझे फिर कितना देना पड़ेगा, मुझे पूरा ही 10 लाख रुपीस देना पड़ेगा, मतलब मैं कुछ भी आपसे रिकवर नहीं कर पाऊंगा। तो देखा जाए तो ये 100% अगर मैं बात करूं, ये एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस है, ये 100% हम कहेंगे, ये आपका life time expected credit loss हम ये कह सकते हैं, क्योंकि कोई कोलेटरल वगैरह का बात नहीं किया। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए आप डिफॉल्ट कर जाओगे तो पूरा का पूरा 10 लाख मुझे चुकाना पड़ेगा, मैं आपसे कुछ भी रिकवर नहीं कर पाऊंगा। तो मुझे लग रहा है कि मेरा 100% अगर ऑब्लिगेशन है तो कितना है, 10 लाख रुपए है, यानी ये life time expected credit loss हो गया। कैसे, इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स थोड़ा सा तो आपने पढ़ा है, तो यहाँ पर ये life time expected credit loss हो गया कि कल को आप डिफॉल्ट कर जाओगे तो पूरा का पूरा 10 लाख रुपीस मुझे ही चुकाना पड़ेगा। लेकिन आप समझिए, हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम तो ये चेक करते हैं कि क्या सिग्निफिकेंट इंक्रीज हुआ है क्रेडिट रिस्क में या फिर क्या क्रेडिट इंपायर हुआ है। अगर क्रेडिट इंपायर हो जाता तो हम कहते हैं हाँ आप तो डूब गया, तो हम पूरा का पूरा 10 लाख का लायबिलिटी दिखाएंगे। अगर मान लीजिए मुझे ये रियलाइज हो गया कि अब आप पैसा नहीं चुकाओगे बैंक को, जिस दिन मुझे रियलाइज हो गया तो मैं क्रेडिट इंपायर मानूंगा, है ना। तो ऐसा सिचुएशन में अब मैं पूरा 10 लाख का लायबिलिटी दिखाऊंगा, क्योंकि आप नहीं चुका पाओगे तो मुझे चुकाना पड़ेगा। लेकिन अभी ऐसा नहीं, अभी हमें सिर्फ लग रहा है कि 1% ही प्रोबेबिलिटी है कि आप पैसे नहीं चुकाओगे, यानी 99% श्योरिटी कि आप पैसे चुका दोगे, सिर्फ 1% चांस है कि आप पैसे नहीं चुकाओगे। तो इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कि 10 लाख का मेरा ऑब्लिगेशन आ सकता है, पर वन परसेंट ही डाउटफुल है क्या पैसा नहीं दोगे तो टेन लाख का वन परसेंट कितना होता है, टेन थाउजेंड रुपीज होता है। यानी फर्स्ट ईयर के एंड में देखा जाए तो लॉस अलाउंस जो हम कहते हैं, है ना, जो हमारा ऑब्लिगेशन आ सकता है कि कल को आप पैसे नहीं दोगे, वो टेन थाउजेंड रुपीज का ही है, वो टेन थाउजेंड रुपीज का है। अब आगे मुझे एक और बात करना फर्स्ट ईयर के एंड में। अब मेरी बात सुनिए आप, जैसे हमने पता किया था, हमने पहले ये बताया था मैंने कि जीरो ईयर के एंड में, जीरो ईयर के एंड में मैंने देखा कि फर्स्ट ईयर में थर्टी थाउजेंड का आपको बेनिफिट मिल रहा है, सेकंड ईयर में थर्टी थाउजेंड का आपको बेनिफिट मिल रहा है, थर्ड ईयर में आपको थर्टी थाउजेंड का बेनिफिट मिल रहा है। और इसी को हमने फेयर वैल्यू में, प्रेजेंट वैल्यू में पुल किया तो seven double three one two आया, जिसे हमने लाइबिलिटी माना। अब अगर मैं बात करूं फर्स्ट ईयर एंड का, तो आप देखिए ये फर्स्ट ईयर एंड है, तो फर्स्ट ईयर एंड हो गया तो मतलब एक साल तो बीत गए जहां पर आपने डिफॉल्ट किया नहीं, तो देखा जाए तो एक साल बीत चुका है। अब हम देखेंगे कि आगे हम कितना आपको बेनिफिट दे रहे हैं। अब देखा जाए तो आगे सेकंड ईयर में आपको बेनिफिट मिला क्योंकि फर्स्ट ईयर तो बीत चुका, और हम मानेंगे कि फर्स्ट ईयर को कोई डिफॉल्ट भी नहीं हुआ, तो चलिए एक तो टेंशन थोड़ा सा रिलैक्स हुआ कि फर्स्ट ईयर तक डिफॉल्ट नहीं हुआ। अब बचा क्या सेकंड ईयर और बचा है थर्ड ईयर। तो हम ये देखेंगे कि फ्यूचर में, फ्यूचर में हम आपको बेनिफिट दे रहे हैं थर्टी थाउजेंड का और थर्टी थाउजेंड का हम आपको बेनिफिट दे रहे हैं, क्योंकि आपको बेनिफिट जो मिल रहा है थर्टी थाउजेंड का बेनिफिट मिल रहा है दोनों सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में। इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या है, हमने पता किया कि इसका प्रेजेंट वैल्यू five one three seven five है। यानी कहने का मतलब ये कि पहले हमने ऑब्लिगेशन निकाला था seven double three one two का, ये हमने लाइबिलिटी क्यों माना, क्योंकि हमें लग रहा है कि आने वाले तीन साल में, आने वाले तीन साल में thirty thousand, thirty thousand, thirty thousand का हमारा ऑब्लिगेशन हो सकता है, क्योंकि अगर आप डिफॉल्ट करोगे तो, तो हम उतने का बेनिफिट दे रहे हैं, मतलब उतने का हमारा ऑब्लिगेशन हो सकता है, हम ये मान रहे हैं जितने का बेनिफिट दे रहे हैं उतने का हम ऑब्लिगेशन फेयर वैल्यू मान रहे हैं, तो इतने का हमारा ऑब्लिगेशन हो सकता है। अब फर्स्ट ईयर के एंड में एक साल तो बीत चुका है ना, अब बचा क्या सेकंड ईयर और थर्ड ईयर बचा। तो हम देख रहे हैं कि सेकंड ईयर में डिफॉल्ट हो सकता है, थर्ड ईयर में डिफॉल्ट हो सकता है, और उसमें जो बेनिफिट दे रहे हैं उसी को हम फेयर वैल्यू, उसी को हम लाइबिलिटी मान लेंगे अपना, उसी को हम मान लेंगे कि उतना हमारा फेयर वैल्यू लाइबिलिटी है। तो हम सेकंड ईयर और थर्ड ईयर को पुल करें तो हमें पता चला कि five one three seven five first year का एंड का हमारा ऑब्लिगेशन है। तो अब इस बार हम क्या करेंगे, देखिए हम इस बार हमेशा जो लाइबिलिटी होता है ना वो मैक्सिमम रिकॉग्नाइज करते हैं, जो भी हम लाइबिलिटी होता है वो मैक्सिमम रिकॉग्नाइज करते हैं, क्योंकि ऑब्लिगेशन हम हमेशा ये देखते हैं कि ऑब्लिगेशन मैक्सिमम होना चाहिए, क्योंकि हमारे पैसा आउटफ्लो हो सकता है, रिसोर्सेज का हमारा आउटफ्लो फ्यूचर में हो सकता है, इसलिए हम मैक्सिमम रिकॉग्नाइज करते हैं। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट ईयर के एंड में दो बातें डिस्कस करी। एक तो हमने ये कहा था कि फर्स्ट ईयर के एंड में हमें लग रहा है कि टेन थाउजेंड रुपीज का हमारा, अ, ऑब्लिगेशन आ सकता है, क्योंकि टेन लाख रुपीज आपको चुकाना है, आप अगर नहीं चुका पाओगे तो मुझे चुकाना पड़ेगा, जिसका प्रोबेबिलिटी वन परसेंट ही है। तो टेन लाख का वन परसेंट कितना हुआ, टेन लाख टेन थाउजेंड रुपीज हुआ, टेन लाख का one percent ten thousand rupees हुआ। एक तो ये मुझे ऑब्लिगेशन समझ में आया जो एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस अलाउंस के हिसाब से जो हम बुक करते हैं, ये टेन थाउजेंड रुपीज का मुझे ऑब्लिगेशन नजर आ रहा है। दूसरा, मैं जो आपको बेनिफिट दे रहा हूँ बेनिफिट इक्विवेलेंट टू लायबिलिटी माना जाएगा, क्योंकि बेनिफिट दे रहे हो तो मतलब मेरे सर पे भार आएगा और मेरा वो ऑब्लिगेशन है, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू मैं देखूँ तो 51375 का मेरा ऑब्लिगेशन आ रहा है। तो हमेशा इन दोनों का हायर लेते हैं क्योंकि ऑब्लिगेशन हम हमेशा मैक्सिमम दिखाते हैं। तो इसलिए आपको ध्यान में रखना है कि आप हमेशा दोनों का हायर को कंसिडर करो कि, कि आपका लायबिलिटी है। तो यहाँ पर जीरो ईयर में तो हमने कोई लॉस अलाउंस था नहीं जीरो ईयर में, क्योंकि जीरो ईयर में तो हमने ताजा ताजा दिया है, तो जीरो ईयर में तो हमने पूरा सीधा यही दिखा दिया कितना seven double three one two, यानी जो फ्यूचर में बेनिफिट दिया जाएगा उसी का प्रेजेंट वैल्यू मान के हमारा ऑब्लिगेशन हो सकता है फेयर वैल्यू में। हमने seven double three one two दिखाया। अब फर्स्ट ईयर के एंड में हम फिर से चेक करेंगे, हम देखेंगे कि सेकंड ईयर में बेनिफिट दे रहे हैं, थर्ड ईयर में बेनिफिट दे रहे हैं आने वाले, उनका जो प्रेजेंट वैल्यू है हम मानेंगे यही हमारा जो बेनिफिट फ्यूचर में दिया जाएगा उसका ही प्रेजेंट वैल्यू हमारा ऑब्लिगेशन हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट ईयर तो पार हो गया ना। अब फर्स्ट ईयर पार हो गया तो फर्स्ट ईयर का बेनिफिट भी हटाओ, क्योंकि वो तो हमारा मानेंगे हम रिलैक्स में, फर्स्ट ईयर एक साल निकाल दिया हमने और एक साल कोई प्रॉब्लम नहीं आया, एक साल कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया तो मतलब चलिए थोड़ी सी राहत वाली बात है। तो इसलिए अब आप देखिए जो कि पहले हमने financial Guarantee में लायबिलिटी दिखाया था seven double three one two का लायबिलिटी दिखाया था, अब हम सेकंड ईयर एंड में, सॉरी फर्स्ट ईयर एंड में, ये तो आपका बिगिनिंग है, ये जीरो ईयर हो गया। अब आपका जो फर्स्ट ईयर एंड है that is thirty first March two thousand two है। यहाँ पर हम दो बातें डिस्कस कर रहे थे। एक हमने कहा कि twelve month expected credit loss जो हम निकालते हैं इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स के हिसाब से, हमने पता किया टेन थाउजेंड हमारा ऑब्लिगेशन आ रहा है। और दूसरा जो फ्यूचर में हम बेनिफिट दे रहे हैं उसका प्रेजेंट वैल्यू हम ऑब्लिगेशन मान रहे हैं फाइव वन थ्री सेवन फाइव। दोनों का हायर कौन सा है? दोनों का हायर है five one three seven five higher है आपका दोनों का। तो यही हम क्या मानेंगे पता है, नया फेयर वैल्यू ऑफ लायबिलिटी मानेंगे ये वाले। यानी अब हमारा financial Guarantee में जो हम लायबिलिटी दिखाएंगे थर्टी फर्स्ट मार्च 2002 को, वो दिखाएंगे हायर ऑफ द टू, यानी five one three seven five हम दिखाएंगे। तो अब देखिए पहले जो हमने लायबिलिटी दिखाया हुआ था seven three three one two का, अब हम उसे दिखाएंगे five one three seven five, तो हमारा क्या लायबिलिटी कम हो रहा है, seven one seven double three one two minus five one three seven five, कितना टू वन नाइन थ्री सेवन का हमारा फायदा हो रहा है। टू वन नाइन थ्री सेवन फिर से कर लेता हूँ, seven double three one two minus five one three seven five, two one nine three seven का फायदा हो रहा है। तो यहाँ पर हम मानेंगे टू वन नाइन थ्री सेवन का हमारा क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। तो आप कहोगे कि अच्छा two one nine three seven का आपका फायदा हो रहा है, तो आप एक काम कीजिए, ये आपने डिक्रीज किया ना लायबिलिटी, डिक्रीज इन लायबिलिटी हुआ हमारा ये, तो आप बोलोगे सर इसे हम यहाँ से एडजस्ट कर देते हैं, ऐसा है क्या? नहीं, बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम यहाँ से एडजस्ट। क्यों? क्योंकि हमने आपको बेनिफिट दिया है, है ना, स्टार्टिंग में हमने आपको बेनिफिट दिया था, वो इन्वेस्टमेंट तो हमारा रह गई, अब तो हमारा नसीब है कि आप डिफॉल्ट नहीं कर गए, तो ये प्रीमियम तो हमारा है, तो हमारा फायदा हुआ है, तो ये फायदे को हम क्या करेंगे, पीएल में रिकॉग्नाइज कर देंगे। मतलब इनिशियली हम पीएल में क्यों नहीं रिकॉग्नाइज करते, क्योंकि फ्यूचर में डर भी तो है, फ्यूचर में आप डिफॉल्ट कर जाओगे तो पैसा देना पड़ेगा ना, इसलिए उन्हें हम लायबिलिटी दिखा रहे थे। अब जो भी हमें बेनिफिट मिलेगा वो हमारा नसीब की वजह से हमें बेनिफिट मिला, क्योंकि आप डिफॉल्ट नहीं कर गए, तो इसलिए ये सारा जो भी फायदा होगा, क्योंकि ये आपने पैसे लगा दिए, क्योंकि पैसे आपने थोड़े ना मुझे दिए, तो मेरे लिए तो इन्वेस्टमेंट, आप अगर मुझे शुरुआत में पैसे देते तो मेरा कैश नहीं बढ़ता, है ना, और बाद में मेरा फायदा तो थोड़ा मैं कैश को कम करता। समझ में आ रहा है आपको? तो यहाँ पर कैश की जगह बस हम इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी दिखा रहे हैं क्योंकि आपने हमें प्रीमियम ही दिया और वो इन्वेस्टमेंट हमेशा का रह गया। अब जब तक आप पैसे नहीं दोगे तब तक वो इन्वेस्टमेंट ही माना जाएगा या फिर हमेशा रहेगा। अब हमें जो फायदा मिल रहा है, हमारा लाइबिलिटी डिस्चार्ज हो रहा है, वो हमेशा कहाँ जाएगा, पीएल में जाएगा, यानी 21937 हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। ये सेकंड ईयर के एंड में हमारा चला गया। तो इसका भी मैं एक एंट्री पास करूंगा यहाँ पर। तो यहाँ पर अब देखिए मैं यहाँ पर करूंगा तो जैसे कि जीरो ईयर में मैंने एक एंट्री आपको बताया था इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी, एक साथ मैं एंट्री रख देता हूँ ताकि आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल रहेगा। टू financial Guarantee, है ना, कितना था, 73312 था। फिर आगे फर्स्ट ईयर के एंड में, फर्स्ट ईयर के एंड में हमने हिसाब किया था, डेट is 31 March 2002 को, ये 1 अप्रैल 2001 था। यहाँ पर हमने कहा कि चलिए हमारा कुछ अमाउंट ऑफ लाइबिलिटी डिस्चार्ज हो रहा है 21937 का, तो हम यहाँ पर क्या कहेंगे, हम financial Guarantee को जो कि हमारा लाइबिलिटी है हम इतने से कम करेंगे 21937, और ये प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। 21937 हमारा प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। चलिए समझ में आ गया, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर भी मैंने एडजस्ट कर दिया, ये पीएल में हमारा फायदा होगा। चलिए इधर लाइबिलिटी कम हुआ और आपका, अ, प्रॉफिट एंड लॉस जो है बढ़ गया आपका, और आपका दोनों साइड बैलेंस शीट में मैच करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आगे देखिए थर्ड ईयर में क्या हुआ, थर्ड ईयर नहीं सेकंड ईयर एंड में, ये 31 मार्च 2003 में क्या हुआ, यानी 1 अप्रैल 2001 आपका जीरो ईयर था, 31 मार्च 2002 आपका फर्स्ट ईयर था, और ये 31 मार्च 2003 हमारा सेकंड ईयर हो गया। अब सेकंड ईयर के एंड में 3% प्रोबेबिलिटी है कि आने वाला एक ही दो साल बचे है थर्ड ईयर तक, 3% प्रोबेबिलिटी की मून लिमिटेड डिफॉल्ट करेगा, अगर वो करता है तो मैं कुछ पैसा नहीं मिलेगा। तो हम 10 लाख रुपीस का हमें चुकाना पड़ सकता है, जिसका लाइबिलिटी 3% ही हमें लग रहा है कि हमारा 3% चांस है कि आप डिफॉल्ट कर जाओगे, तो यानी 30,000 rupees fair value of liability बन रहा है कब, सेकंड ईयर के एंड में ये बन रहा है। और एक हम निकालते हैं, हम सेकंड ईयर के एंड में एक और क्या निकालेंगे, हम ये रहा सेकंड ईयर एंड, हम कहेंगे आने वाला साल तो बचा है सिर्फ थर्ड ईयर, और थर्ड ईयर में 30,000 रुपीज जो है, अ, वो हम बेनिफिट दे रहे हैं, उसका प्रेजेंट वैल्यू इक्विवेलेंट टू क्या हमारा, हम आपको बेनिफिट दे रहे हैं जो कि हम लाइबिलिटी दिखाते हैं। तो यहाँ पर एक तो आया 27027 जो कि हमने निकाला, और दूसरा वही जो 12 मंथ्स एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस ऊपर भी निकाला था 30,000, और दोनों का हम क्या लेते हैं, हायर लेते हैं। तो दोनों का हायर इस बार क्या है, 30,000। तो देखिए पिछले बारे में भी मैंने आपको ये कहा था 51375 वो 10,000 का हायर होता है 51375, है ना, तो हमने ये लिया था, इन दोनों का हायर लिया था। और वैसे यहाँ पर इस बार ही आपका है, एक तो 27027 आया और दूसरा आपका ये आया लॉस अलाउंस से, जो इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स है ना, तो दोनों का हायर क्या होगा, 30,000 होगा। तो हम मानेंगे हमारा लाइबिलिटी जो है वो क्या है, 30,000 है हायर वाला। तो अब हम नया लाइबिलिटी क्या मानेंगे, अब हम financial Guarantee जो है financial Guarantee जो है थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 को हम मानेंगे क्या, थर्टी थाउजेंड हमारा लाइबिलिटी है। तो डेट मीन्स हमारा फायदा कितना हुआ, डिक्रीज इन लाइबिलिटी कितना हुआ, डिक्रीज इन लाइबिलिटी हुआ 21375। तो ये जो डिक्रीज इन लाइबिलिटी हुआ ये कहाँ चला जाएगा, पीएल में चला जाएगा। 21375 का फिर से फायदा हो गया। एंड थर्ड ईयर में भी मान लीजिए अगर आपने डिफॉल्ट कर दिया थर्ड ईयर में, तो ऐसा सिचुएशन में पूरा 10 लाख का हम लाइबिलिटी दिखाएंगे। मान लीजिए अगर आपने डिफॉल्ट किया तो पूरा 10 लाख का हम लाइबिलिटी दिखाएंगे, यानी 30,000 का लाइबिलिटी दिख रहा है, बाकी 9,70,000 का लाइबिलिटी दिखाया जाएगा और वो, अ, पीएल में चार्ज किया जाएगा और वो पेमेंट किया जाएगा अगर आपने डिफॉल्ट किया। और अगर मान लीजिए आपने डिफॉल्ट नहीं किया, आपने पेमेंट पूरा बराबर सारा कर दिया, तो ये 30,000 जो है ये अल्टीमेटली पीएल में चला जाएगा। बात खत्म, बस ये दो में से एक एंट्री होने वाला आपका। तो यहाँ पर थर्ड ईयर का हालांकि बात भी नहीं किया, अ, सेकंड ईयर के एंड में ही इन्होंने क्वेश्चन को खत्म कर दिया। थर्टी फर्स्ट मार्च 2003 को ऐसा ऐसा हुआ, आगे हमसे पूछा आप अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताइए financial Guarantee का। तो यहाँ पर ओवरऑल आपको करना है क्या, देखिए सबसे पहले तो आपको ये वर्किंग करना है, जहां पर आप बताओगे 11% और 8% दोनों का कंपेरिजन करके आप बताओगे कि क्या आपका प्रेजेंट वैल्यू आ रहा है। तो 73312 का मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूं, तो मैंने कहा ये मेरा ऑब्लिगेशन हो सकता है, जो फ्यूचर में मेरा ऑब्लिगेशन हो सकता है 10 लाख पे करने का, इंटरेस्ट पे करने का, उसका फेयर वैल्यू आज का हमने ये मान लिया। तो 73312 का इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी दिखाया और 73312 का हमने क्या दिखाया, हमने financial Guarantee यानी लायबिलिटी दिखा दिया। अब फर्स्ट ईयर के एंड में सेकंड ईयर थर्ड ईयर ही तो बचे, तो वहां से हम देखेंगे कि वहां से हमारा लायबिलिटी का क्या फेयर वैल्यू बनता है। तो जो फ्यूचर में बेनिफिट दिया जाएगा उसी का प्रेजेंट वैल्यू हमारा लायबिलिटी मान लेंगे, जैसे हमने पहले माना था। तो उसके हिसाब से हमने माना कि हमारा आ रहा था फर्स्ट ईयर के एंड में 51375, और दूसरा 1% चांस है कि आप डिफॉल्ट करोगे तो 1% का 10 लाख 10,000 चांस है कि डिफॉल्ट करोगे, तो दोनों का हायर लेते हैं, तो दोनों का हायर क्या होगा 51375। तो हमने क्या किया, नया लायबिलिटी मेजर किया 51375, जो भी डिफरेंस हमने पीएल में डाल दिया। फिर आगे सेकंड ईयर के एंड में हमने फिर से देखा कि अब तो एक ही साल बचा हुआ है, तो वो जो बेनिफिट देंगे उसी का प्रेजेंट वैल्यू को हम लायबिलिटी मान लेंगे, अपना फेयर वैल्यू, वही हमारा फेयर वैल्यू है। और साथ ही साथ हमने क्या करना है, हमें लग रहा है इस बार 3% चांस है कि आप डिफॉल्ट करोगे, तो 10 लाख का 3% यानी 30,000 रुपीज आ रहा है, दोनों का हायर क्या है 30,000 है, तो ये 30,000 रुपीज अब हमारा नया फेयर वैल्यू ऑफ लायबिलिटी और जो डिफरेंस है वो हमारा लायबिलिटी कम करेगा, पीएल को चार्ज कर देगा। और अल्टीमेटली हमने क्या किया, एंट्री पास किया यहाँ पर, सेकंड ईयर एंड का भी हम एंट्री यहाँ पर पास कर दे रहे हैं। financial Guarantee जो कि हमारा लायबिलिटी है, कम हुआ तभी तो डेबिट हो रहा है, लायबिलिटी कम हुआ तभी तो डेबिट हो रहा है, कितना 21375 से 21375 हमने एंट्री यहाँ पर पास कर दी। तो बात खत्म। बस ये तीन एंट्री आपको मेनली यहाँ पर पास करना है, बैलेंस शीट बनाने का जरूरत नहीं, ये वर्किंग आप दिखा दीजिएगा अगर आपके लिए पॉसिबल हो, एंड ये तो दिखाना ही, वर्किंग दिखा दीजिएगा, और साथ ही साथ ये वाला है ना, ये वाला आपको दिखा देना है। यानी अल्टीमेटली मैंने ये कटा दिया आपको, ये आपको नहीं चाहिए, ये आपको दिखाना पड़ेगा। एंड यहाँ पर बैलेंस शीट भी आप नहीं दिखाओगे चलेगा, बैलेंस शीट भी दिखाने की जरूरत नहीं, मैंने आपके रेफरेंस के लिए समझाने के लिए दिखाया। और अब देखो भी ना दोनों साइड मैच करेगा। ये देखिए 73312 इधर आ रहा है, इधर इसको, इसको और इसको तीनों को टोटल कीजिए आप, आपका आएगा 73312 आ जाएगा आपका।
है ना। तो इस तरीके से बैलेंस शीट तो आपका मैच हो गई और अल्टीमेटली हमारे जर्नल है। एंड यहाँ पर मैंने आंसर भी इसका रखा है, टेंशन की कोई बात नहीं है। आप अगर देखना चाहोगे इनका आंसर जो investment in subsidiary to financial guarantee liability perfect है हमारा, एंड हमने अपने तरीके से किया, फिर financial Guarantee टू पीएल में ट्रांसफर हुआ, फिर से financial Guarantee टू पीएल में ट्रांसफर हुआ, हल्का सा दस बीस रुपये का टेन टू ट्वेंटी रुपीज़ का फर्क आएगा तो मैटर नहीं करेगा। तो चलिए फटाफट से हमने, अ, twenty four to twenty five minutes के अंदर हमने इसे कवर किया।